तो गुद्मॉर्णिंग गाइज एचली मैं आज भी बनाना भूल गई सुभा मॉर्निंग में अभी मुझे याद आया अभी बारा बच रहे हैं और मैं नहां भी ली पूजा भी कर ली मैंने योगा भी कर ली जो भी मेरा रूटीन होता है सुभा का मैं अल्रेडी कर चुकी ह हूं स्वखरी के मैं आप लोगों से वो शेर नहीं कर पाई बट कोई नहीं अभी हम खाना खाने खाने के बाद दुबारा मुलते हैं वाई के लिए ये लेके जाने हैं ऊपके किसे ठोड़ना है और फिर मुझे भी कुछ काम है और जो काम है कर मैं आपके शेर करती हूं जा और बाहर मौसम बहुत सुहाना हो रहा था क्योंभी कुछ दिनों से बारिश कंटीनियू पढ़ रही थी तो से मौसम काफी अच्छा लग रहा था तो फाइनली हम वहां पहुच गए हैं जहां हमें जाना था तो थोड़ा सा कभी कभी अपने आपको पैमपर करना बुरी बात नहीं है तो आज मैंने भी सोचा अपने आपको पैमपर कर लेती हूँ तो मैंने हेय स्पा से स्टार्ट करते हुए काफी चीज़े करा है लेकिन हे पैडिक्यूर भी करा लेते हैं तो फिर पैडिक्यूर के बाद फिर मैंने सोचा क्यों ना एक्सेंशन भी करा ले तो आप देख सकते हैं और एक्सेंशन के बाद मेरे पैर कुछ ऐसे लग रहे थे तो वापस आते आते मुझे यही कोई साड़े-पांच हो गए थे और मौसम भी काफी अच्छा हो रहे ता जो आपके सामने हैं और गिस राष्टे से हम जा रहे थे हैं काल का माता अंतिक्性 बढ़ कम धिर बढ़ा था रास्ते में लो मैं आपको दिखा देती हैं जिस जिसको दर्शन करने हैं वो यहीं से दशन कर सकता है गाइस हेर स्पा के बाद हेर काफी light और बहुत soft हो जाते हैं जो आप देख सकते हैं मैं काफी जल्दी घर पहुच गई थी तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा पाक में भी घूम लिया जाए क्योंकि आरफ के टूशन में अभी आदा घंटा था तो मैंने सोचा थोड़ी walk हो जाएगी इतने मैं walk करती हूँ इतने मैं वोप अपनी पढ़ाई कर लेगा तो मैंने आदा घंटा walk किया उसके बाद मैं सीधा आरफ को लेने गई छे बजे और मैं और आरफ हमेशा की तरह तो फाइनली हम अपने घर पहुच चुके हैं और गाईज आपको तो पता ही है मैं थर्ड फ्लोर पे रहती हूँ और उसके बाद थर्ड फ्लोर पे चर्ड ना मतलब आप मैं आपको बयान नहीं कर सकती कि कैसा फील होता है बट कोई नहीं लाइफ एस लाइफ स्टिल गोइन ओन क्या कर सकते हैं तो अभी के लिए मैं पहुच गई हूँ अपने फ्लोर और फाइनली तो गाइज आज का ब्लोग हमारा यहीं खतम होता है कल हम फिर मिलेंगे थैंक यू सो मच और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले थाइब पार ना थाइब पूले